साथियों नमस्कार। सभी पशुपालक भाइयों को ये जानना जरूरी है कि जब भैंस बच्चा देने वाली होती है तो उसमें क्या क्या लक्षण आते हैं। वो लक्षण अगर पता रहेंगे तो हम जान पाएंगे कि आज या कल में हमारी भैंस बच्चा देने वाली है। देखिए स्क्रीन पे आपको एक भैंस दिख रही है। सबसे प्रमुख लक्षण आता है पुट्ठे गाल लेना, यानी ये जो खड्डे आपको दिख रहे हैं दोनों पिट्ठे के ऊपर, ये खड्डे यहाँ पर गहरे हो जाएंगे और एकदम से लूज, आप साफ देख पा रहे हैं, एकदम से लूज हो जाएंगे, यानी जिसे पुट्ठे गालना कहते हैं। इसका मतलब इसकी डिलीवरी 24 घंटे के भीतर भीतर हो जाएगी। इसके अलावा ये जो जगह है बीच वाली, देखिए ये जगह धीरे धीरे अपना कड़ापन खो देती है, यानी यहाँ अगर हम हाथ लगाएंगे तो एक कड़ा मसल्स होता है। अभी तक जैसे देखिए थोड़ा थोड़ा ये दिख रहा है, इसका मतलब इसकी डिलीवरी में कम से कम 12 घंटे बाकी है। ये देखिए थोड़ा थोड़ा इधर दिख रहा है। जब नज़दीक समय आएगा तो ये बिल्कुल भी नहीं दिखेगा, एकदम से गायब हो जाएगा, यहाँ से एकदम से लूज हो जाएगी। इसके अलावा जो वल्वर पार्ट है ये देखिए एकदम से लूज हो जाएगा और लटकने सा लग जाएगा। वल्वर पार्ट में भी ये चेंजेस होते हैं। जब समय नज़दीक आएगा उस समय, जब समय नज़दीक आएगा उस समय इसमें से डिस्चार्ज गिरना शुरू हो जाएगा। बात करें अडर की तो अभी देखिए इतना तना हुआ नहीं है, जबकि जब बिल्कुल समय नज़दीक आएगा, अभी इसके 12 से 24 घंटे के बीच बाकी है, हल्का सा डिस्चार्ज देखिए अंदर की तरफ हमें दिख रहा है, अंदर की तरफ हमें हल्का सा डिस्चार्ज नज़र आ रहा है।
7 8 21 choosing 2.
ये देखिए आराम से हम देख पा रहे हैं जो वल्वर पार्ट ढीला हो रखा है उसमें डिस्चार्ज भी नज़र आ रहा है। तो थनों में टोनोसिटी आ जाना, थोड़ा बहुत डिस्चार्ज देना, कईयों में पैरों में सूजन भी आ जाती है और पुट्ठे एकदम से गाल लेना। और जब समय नज़दीक आता है उस समय भैंस जो है वो दस्त करने लग जाती है। अमूमन 75% केसेस में दस्त भी होने लग जाते हैं और शरीर एकदम से ढीला पड़ जाता है, खाना पीना धीरे धीरे करके कम कर देती है और उठ बैठ भी शुरू कर देती है। जब नज़दीक समय आता है उस समय उठना बैठना भी शुरू हो जाता है। ये देखिए पिट्ठे गालना की जो प्रक्रिया है वहाँ से शुरुआत होती है और धीरे धीरे करके ये लक्षण जो है वो आते रहते हैं। और ज्यों ज्यों नज़दीक आता है समय त्यों त्यों डिस्चार्ज ज़्यादा होने लग जाता है और ये जो लक्षण पिट्ठे गालने वाले हैं वो भी धीरे धीरे करके ज़्यादा हो जाएंगे, यानी एकदम से पीछे से ढीली पड़ जाएगी और कईयों में थनों में से दूध भी गिरने लग जाता है, थन एकदम से टाइट हो जाते हैं और गादी भी बड़ी हो जाती है। तो इन सारे लक्षणों से हम पहचान सकते हैं कि अब हमारी भैंस जो है वो बच्चा देने वाली है।